Good evening to all of you. Today we will discuss about heartbeat and pulse rate. आज हम heartbeat and pulse rate के बारे में डिस्कस करेंगे। प्रीवियस वीडियो में हम structure and functions of heart के बारे में डिस्कस किए थे। जिसको वीडियो देखना है वो वीडियो की लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, देख लीजिएगा। और जो हमारे चैनल पर नए हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। चलिए अभी हम स्टार्ट करते हैं। Heartbeat क्या है और Pulse Rate क्या है उसके बारे में डिस्कस करेंगे। You all are known that human heart is a muscular organ. आप सभी को पता है ह्यूमन हार्ट मस्कुलर ऑर्गन है। It beats when muscles contract and relax. One complete contraction and relaxation of the heart is known as a heartbeat. Heart की एक कंप्लीट कंट्रैक्शन एंड रिलैक्सेशन को ही Heartbeat कहते हैं। The number of heartbeat in one minute is called heart rate. Question आ सकता है कि what do you mean by heart rate, what do you mean by heart rate, heart rate क्या है? The number of heart beats in one minute, एक मिनट में हार्ट कितने बार बीट्स करता है उसको ही कहते हैं heart beat, heart rate. The heart rate of a healthy adult human is 70 to 80 beats. याद रखिएगा, एक हेल्दी एडल्ट ह्यूमन का Heartbeat 70 to 80 बीट्स होता है, ठीक है, पर मिनट। एक मिनट में 70 टू 80 बीट्स होता है। Okay, when we run or exercise the heart beats faster to increase the blood flow to supply more oxygen to the cell of the body. This oxygen helps generate energy through respiration. क्या होती है ना, जब हम हैवी एक्सरसाइज करते हैं तो उस टाइम में Heartbeat फास्टर हो जाता है, इंक्रीज करता है ब्लड फ्लो को, ठीक है। और क्या होता है ना, उसमें से ज़्यादा ऑक्सीजन सप्लाई होती है सेल के अंदर। देन सेल में आपको पता है Respiration होती है। Respiration क्या है ना, respiration is a process by which glucose is breakdown. Glucose breakdown होता है। ग्लूकोज का सिंबल क्या है, formula C six H twelve O six. ये जो ग्लूकोज है वो स्प्लिट होता है in the process of respiration. Respiration process में ऑक्सीजन प्रेजेंट में ग्लूकोज ब्रेकडाउन होता है, होके क्या फॉर्मेशन करता है, carbon dioxide plus water Plus energy, plus energy, ठीक है। ये एनर्जी हीट के रूप में प्रोड्यूस होता है। और ये Respiration का भी एक वीडियो है, उसका भी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, देख लीजिएगा Respiration क्या है और उसका मैकेनिज्म्स क्या है, कैसे क्या होती है ना एनर्जी प्रोड्यूस होती है, ग्लूकोज कैसे स्प्लिट होता है, ठीक है, इसके बारे में डिटेल्स है वो वीडियो में, प्लीज़ देख लीजिएगा। तो देखिए इसमें क्या होती है ना, जब हार्ट बीट्स फास्टर होता है तो ब्लड फ्लो भी इंक्रीज हो जाता है, और ब्लड फ्लो जब इंक्रीज होता है तो ऑक्सीजन ज़्यादा सप्लाई होती है, और ऑक्सीजन जब ज़्यादा सप्लाई होती है तो क्या होती है ना, Respiration प्रोसेस अच्छी तरह से हो जाता है, ठीक है। उसमें से क्या होता है ना, एनर्जी प्रोड्यूस होता है, ठीक है। और एक चीज़ आपको पता होगा कि doctor use a stethoscope, doctor stethoscope को यूज करते हैं to listen to our heart beats, heart beat सुनने के लिए। Whenever our heart beats, blood flows in the arteries which causes a throbbing sound, तो एक धड़कती हुई आवाज़ सुनाई देता है, ठीक है, धड़कन जो कहते हैं, ठीक है, थ्रॉबिंग साउंड जिसको कहते हैं पल्स। तो ये थ्रॉबिंग साउंड कैसे प्रोड्यूस होता है ना, जब हार्ट बीट करता है तभी थ्रॉबिंग साउंड प्रोड्यूस होती है। The pulse can be easily felt by the gently pressing on on the arteries close to the skin with the finger. देखो यहाँ पे जो फिगर आप देख रहे हैं, फिंगर में से हम क्या करेंगे ना, जब हम टच करेंगे पल्स मेजरमेंट हम कर सकते हैं, उस टाइम में हमें क्या होगा ना, यहाँ पे महसूस होगा कि थ्रॉबिंग साउंड, ठीक है, तो उसको ही कहते हैं क्या, pulse rate. Since each heartbeat generate a pulse, a pulse rate is equal to the number of heart beats, तो इसलिए कहते हैं Pulse Rate को Heartbeat के साथ इक्वल किया गया है, ठीक है। तो the number of pulse rate in one minute is called pulse rate, ठीक है। द नंबर ऑफ पल्सेस, तो the number of pulses in one minute, एक मिनट में कितने नंबर की पल्सेस क्रिएट हो रही है। पल्स मीन्स क्या है ना, थ्रॉबिंग साउंड, कितनी बार थ्रॉबिंग साउंड्स प्रोड्यूस हो रही है उसको ही कहते हैं क्या, Pulse Rate. और एक बार मैं बता देती हूँ Pulse Rate क्या है ना, the number of pulse in one minute, एक मिनट में कितने नंबर की पल्सेस प्रोड्यूस होती है। पल्सेस मीन्स क्या है ना, थ्रॉबिंग साउंड, कितनी बार ये थ्रॉबिंग साउंड प्रोड्यूस होती है उसको ही कहते हैं Pulse Rate. तो Pulse Rate और आपका Heartbeat ये दोनों क्या है ना, इक्वल है। Pulse Rate कैसे क्रिएट होगा, कैसे फॉर्मेशन होगा, जब हार्ट बीट करेगा तो Heartbeat और Pulse Rate ये दोनों सेम होते हैं, बराबर होते हैं। तो pulse rate is equal to the number of heart beats per unit minute, ठीक है।
तो Pulse Rate और Heartbeat ये दोनों एक मिनट में सेम आती हैं, ठीक है। ये तो था आपका Heartbeat और Pulse Rate के बारे में, तभी ये दोनों इक्वल हैं, ठीक है। फाइनली हमें पता चला कि Heartbeat और Pulse Rate ये दोनों क्या है ना, ये दोनों इक्वल हैं, ठीक है। Heartbeat जिसको कहते हैं Pulse Rate भी उसी को ही कहते हैं, ठीक है। और एक adult human, healthy adult human का एक मिनट में यानी पर मिनट सेवेंटी टू टू लेके एटी बीट्स होती हैं, ठीक है, Heartbeat यानी हार्ट रेट। ओके, आज के लिए क्लास इतना ही है। Bye bye, take care to all of you. हम नेक्स्ट वीडियो में एक न्यू टॉपिक के साथ मिलते हैं। ये बहुत छोटा सा वीडियो था तो प्लीज़ देख लीजिएगा। Thank you so much for watching this video.